दोस्तों, आज के दिन अडानी ग्रुप के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही शानदार अपडेट आते हुए देखने को मिल रही है। सबसे पहले तो अडानी ग्रुप की कंपनियों के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट यहां पर पॉजिटिव निकल कर आ रहे हैं और साथ ही साथ आरबीआई की गवर्नर शक्तिकांत दास की तरफ से आज के दिन MPC Meet के दौरान अडानी ग्रुप को लेकर कुछ बड़े अपडेट्स निकल कर आए हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के दिन एमपीसी की मीटिंग थी, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग्स थी, जिसके अंदर आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए गए हैं, जिसमें सबसे पहले इंटरेस्ट रेट को अगेन 25 बेसिस पॉइंट से हाई किया गया है, इंडिया की जीडीपी को अगेन फोरकास्ट किया गया है और जो एस्टिमेट्स थे उन्हें चेंज किया गया है, और साथ ही साथ आरबीआई की गवर्नर की तरफ से अडानी ग्रुप के ऊपर कुछ बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आया है। तो वन बाय वन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स को कवर करते जाते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं, सबसे पहली न्यूज जो अडानी ग्रुप के ऊपर आरबीआई के गवर्नर की तरफ से निकल कर आ रही है, जिसमें उन्होंने क्लियरली कहा है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद बीते दो सप्ताह से बाजार में काफी ज्यादा अप एंड डाउन्स देखने को मिल रहे हैं, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का भी यहां पर इसको लेकर बयान जो सामने निकल कर आया उसमें उन्होंने क्लियर कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पीएनबी जैसे बैंकों द्वारा अडानी ग्रुप को जितना भी डेप्ट दिया गया है और उस पर जितने भी क्वेश्चंस रेज किए जा रहे हैं उसमें उन्होंने क्लियर यहां पर मेंशन किया है कि देश के बैंक इतने बड़े और मजबूत है कि इन पर ऐसे मामलों का असर नहीं पड़ेगा। यानी कि उन्होंने क्लियरली इंडिकेट किया है कि अडानी ग्रुप के ऊपर जो भी अभी क्राइसिस हमें देखने को मिल रहे हैं उससे इंडियन बैंकिंग सिस्टम्स के ऊपर, इंडियन बैंकिंग सेक्टर के ऊपर किसी प्रकार का कोई हमें बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट देखने को नहीं मिलने वाला है। आगे उन्होंने ये भी कहा है कि देश की बैंक बहुत ज़्यादा मजबूत है। अमेरिकी financial research company Hindenburg research की रिपोर्ट के मद्देनजर अडानी समूह की कंपनियों को बैंकों द्वारा दिए गए कर्ज को लेकर विभिन्न तबकों में चिंता जताई जा रही है। यानी कि बहुत सारे जो रिटेलर्स हैं उनकी तरफ से यहां पर काफी ज्यादा चिंताएं देखने को मिल रही है कि क्या एसबीआई डूब जाएगी, क्या पीएनबी बैंक डूब जाएगी। तो यहां पर आरबीआई की गवर्नर का भी यही कहना है कि इंडियन बैंकिंग सेक्टर बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और यहां पर अगर एक्सपोजर की बात करी जाए तो एसबीआई ने अपना एक्सपोजर बता दिया है जो कि एक प्रतिशत से भी कम का है अडानी ग्रुप के अंदर जो डेप्ट दिया है उसका। साथ ही साथ अगर हम बात करें पीएनबी की तो पीएनबी ने भी अपना एक्सपोजर बता दिया है, उनका एक्सपोजर तो 0.9% से भी कम का है। यानी कि इंडियन बैंकिंग सिस्टम ने जो अडानी ग्रुप को लोन दिया है वो बहुत ही मिनिमम है। अब बात कर लेते हैं सेकेंड अपडेट की, तो यहां पर आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने जो इंडिया की जीडीपी को जो फोरकास्ट किया है उसे यहां पर और ज्यादा बढ़ा दिया गया है। यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2023 के 23-24 के अंदर इंडिया की जीडीपी ग्रोथ 6.8% से बढ़ाकर 7% कर दी गई है। और उसके पीछे जो उन्होंने रीजन दिया है वो क्लियरली कहा है कि इंडिया का जो इन्फ्लेशन से वो पूरी तरीके से कंट्रोल में आते हुए देखने को मिल रहा है, जिसके चलते जो जीडीपी ग्रोथ है वो अगेन हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिल सकती है। मार्केट ने भी इस न्यूज़ को चेयरस किया है। आप देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी के अंदर आज के दिन हमें जब यहां पर आरबीआई के गवर्नर के मीटिंग स्टार्ट हुई, आउटकम्स आने स्टार्ट हुए, तब मार्केट हमें डाउन जाते हुए देखने को मिला। लेकिन जब पूरी तरीके से आउटकम्स निकल कर आ गए, मार्केट अगेन हमें काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आते हुए देखने को मिला। और आज के दिन भी मार्केट ने लगभग 150 पॉइंट्स की पॉजिटिव क्लोजिंग यहां पर दी है। अगर आप निफ्टी बैंक की परफॉर्मेंस चेक करेंगे तो निफ्टी बैंक भी आज के दिन लगभग 46 पॉइंट्स की तेजी के साथ यहां पर बंद हुआ है। यहां पर 11 बजे के करीबन हमें निफ्टी बैंक के अंदर लगभग इकतालीस चार सौ यानी कि लगभग 150 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। लेकिन जैसे ही आउटकम्स निकल कर आ गए, अडानी ग्रुप के ऊपर स्टेटमेंट निकल कर आ गया, वापिस हमें निफ्टी बैंक के अंदर अच्छी खासी तेजी आते हुए देखने को मिली है। और उसी का असर आज के दिन हमारे बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स के ऊपर भी देखने को मिला है। लाइक अगर आप देखेंगे तो टॉप गेनर्स में Bandhan bank, SBI, PNB, IndusInd bank और आईसीआईसीआई बैंक यानी कि पीएसयू बैंक आज के दिन टॉप गेनर्स में रहे हैं। और अगर हम यहां पर बात करें टॉप लूजर्स में तो एक्सिस बैंक, कोटक महिन, Kotak bank, IDFC first bank, bank of Baroda और एचडीएफसी बैंक के अंदर आज के दिन हमें मामूली सी गिरावट देखने को मिली है। लेकिन ओवरऑल अगर आप बैंकिंग सेक्टर देखेंगे तो आज के दिन पॉजिटिव रहा है और उसके पीछे का रीजन है गौर गवर्नर के स्टेटमेंट का। ये आज के दिन आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की तरफ से आरबीआई की जो ये एमपीसी की मीटिंग थी उसके अंदर जो रेपो रेट है, जो इंटरेस्ट रेट है, उसे इंक्रीज कर दिया गया है अगेन 25 बेसिस पॉइंट से। तो जो अब करंट हमें रेपो रेट देखने को मिल रही है वो 6.5% की देखने को मिल रही है, जो कि पहले 6.25% की थी। यानी कि अल्टीमेटली अगर मैं बात करूं कि डेली लाइफ की चीज़ों में कैसे आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा, तो लाइक अगर आपने किसी भी बैंकिंग सेक्टर से किसी भी लाइक अगर आपका एसबीआई के अंदर अकाउंट है, हम एक एग्जांपल लेकर चलते हैं, अगर आपका एसबीआई के अंदर अकाउंट है और आपने हाउस लोन ले रखा है, होम लोन ले रखा है, कितने का, 20 लाख रुपए का आपने होम लोन ले रखा है, उसका टेन्योर कितने टाइम का है, उसका टेन्योर है 30 इयर्स का। यानी कि ये जो 20 लाख रुपए आपको पे करने हैं वो आपको आने वाले 30 सालों में पे करने हैं। अब आज के दिन आरबीआई के गवर्नर ने जो 25 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट को हाई किया है, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा इस होम लोन पे, तो जो इंटरेस्ट रेट थी वो यहाँ पर बढ़ जाएगी। कितने से बढ़ेगी, 0.25% से इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी। लाइक अगर हम यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं कि अभी जो आपका होम लोन है उस पर इंटरेस्ट रेट लग रही है 7.25% की, तो अब वो इफेक्टिव हो जाएगी 7.5% की। तो अल्टीमेटली इससे हुआ क्या, जो ये एग्जाम्पल हमने लिया है यानी कि 20 लाख रुपए का जो होम लोन है जो कि आपको आने वाले 30 साल के अंदर उसका रीपेमेंट करना है, तो उस पर आपको एक लाख रुपए का जो ब्याज है, एक लाख रुपए का जो इंटरेस्ट है, वो ज़्यादा पे करना होगा। लेकिन ये कब तक ज़्यादा पे करना होगा? जब तक रेपो रेट को वापस रिड्यूस नहीं किया जाता। तो अल्टीमेटली यही एक नॉर्मल इंडिविजुअल पर्सन्स के ऊपर इफेक्ट आने वाला है। यहां पर हमने होम लोन का एग्जांपल लिया है। आप ऐसे कितने भी आपने बैंकों से लोन ले रखे हैं उस पर 0.25% से जो हमें इंटरेस्ट रेट है वो हाइक होते हुए देखने को मिलेगी, यानी कि अब आपको बैंक को ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना होगा। इसी के वाइस वर्सा, यानी कि इसी के अपोजिट, आपने अगर बैंकिंग के अंदर अपनी एफडी करा रखी है, अपनी आरडी करा रखी है, यानी कि फिक्स डिपॉजिट करा रखी है, रिकरिंग डिपॉजिट करा रखी है, तो उस पर मिलने वाला ब्याज, एफडी कराते हैं तो उस पर हमें ब्याज मिलता है, तो उस पर मिलने वाला ब्याज की जो दर है वो बढ़ जाएगी। यानी कि एक तरफ अगर हमने बैंकों में एफडी करा रखी है तो उस पर ज़्यादा ब्याज मिलेगा, और दूसरी तरफ अगर हमने बैंकों से लोन ले रखा है तो उस पर हमें ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो यही एक नॉर्मल इंडिविजुअल पर्सन्स के ऊपर रेपो रेट बढ़ने का असर पड़ता है। चलिए, ये तो बात हो गई आज के दिन रेपो रेट की। हालांकि 25 बेसिस पॉइंट से जो इंटरेस्ट रेट को हाई किया गया है, रेपो रेट को हाई किया गया है, ये ऑलरेडी प्रेडिक्टेड था, तो यहाँ पर ज़्यादा गिरावट हमें मार्केट में देखने को नहीं मिली। ओवरऑल अडानी ग्रुप के ऊपर जो स्टेटमेंट आरबीआई का निकल कर आया है, डेफिनेटली वो अडानी ग्रुप के लिए तो पॉजिटिव है ही, लेकिन साथ ही साथ इंडियन बैंकिंग सेक्टर के लिए भी पॉजिटिव है, जिसके कारण आज के दिन हमें बैंकिंग सेक्टर शेयर्स के अंदर कोई बड़ी गिरावट भी देखने को नहीं मिली है। ओवरऑल अडानी ग्रुप के शेयर्स ने भी आज के दिन काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, जिसमें अडानी इंटरप्राइजेस 20% का अपर सर्किट, अडानी पोर्ट्स 8.5% की तेजी, अडानी ट्रांसमिशन 5% का अपर सर्किट, अडानी पावर 5% का अपर सर्किट, अडानी विलमार लिमिटेड 5% का अपर सर्किट। काफ़ी शानदार तेजी हमें यहां पर देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल ये थे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। साथ ही साथ अडानी ग्रुप से रिलेटेड जो इनकी दो कंपनियां हैं, अडानी विलमार और अडानी पावर के फाइनेंशियल रिजल्ट निकल कर आ चुके हैं, जो कि लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ में शेयर कर दिए हैं। तो यदि आपने अभी तक वो वीडियो को चेकआउट नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी आप उन वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे ऑफिशियल Telegram Channel Bazar Ki Khabar को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you for watching, have a nice day.